नमस्कार दोस्तों, हमारे देश में विभिन्न प्रकार के वाहनों को चलाने के लिए अलग अलग तरह के ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि भारत के ड्राइविंग लाइसेंस की मदद से विदेशों में भी ड्राइविंग कर सकते हैं? तो किन देशों में ऐसा किया जा सकता है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। भारत में टू व्हीलर और फोर व्हीलर कमर्शियल व्हीकल इन चीज़ों को चलाने के लिए ड्राइविंग लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। ड्राइविंग लाइसेंस तय करते हैं कि कोई व्यक्ति किस वाहन को चला सकता है और कब तक चला सकता है। भारत के ड्राइविंग लाइसेंस की मदद से आप ऑस्ट्रेलिया में भी गाड़ी चला सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में भारत की तरह ही सड़कों के बाईं ओर ड्राइविंग की जाती है। अगर आपके पास एक वैध भारतीय लाइसेंस है जो कि अंग्रेजी में है तो आप तीन महीने तक क्वींसलैंड, न्यू साउथ वेल्स, दक्षिण ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी क्षेत्र और ऑस्ट्रेलियाई राजधानी क्षेत्र में गाड़ी चला सकते हैं। यहाँ इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस की भी ज़रूरत होती है। इसके अलावा आप अमेरिका में भी गाड़ी चला सकते हैं। भारत में गाड़ी को सड़कों के बाईं ओर चलाया जाता है, जबकि अमेरिका में सड़क के दाईं ओर गाड़ी चलाई जाती है। यदि किसी भारतीय के पास वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस है और वह अंग्रेजी भाषा में है तो आप अमेरिका में पूरे साल कहीं भी गाड़ी चला सकते हैं। यदि आपका ड्राइविंग लाइसेंस अंग्रेजी में नहीं है तो आपको अंतर्राष्ट्रीय ड्राइविंग परमिट के साथ फॉर्म 194 की कॉपी भी अपने साथ रखनी होगी, क्योंकि फॉर्म 194 में आपके अमेरिका आने की तारीख लिखी होती है। इन देशों के अलावा आप Bhutan, Malaysia, Singapore, Finland, Sweden, Hong Kong, दक्षिण Africa, Switzerland, New Zealand, United Kingdom और स्पेन, जर्मनी, इसके साथ ही कनाडा में भी आप भारतीय लाइसेंस से गाड़ी चला सकते हैं। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी।